हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shikha और welcome है आपका मेरे चैनल Damndelicious में। आज मैं बनाने वाली हूँ ड्रमस्टिक की सब्ज़ी, जिसे हिंदी में सहजन बोलते हैं और कोई कोई इसे मुनगा भी बोलते हैं। सहजन हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक होता है, बट कोई कोई इसे खाना पसंद नहीं करते क्योंकि इसको चबाना पड़ता है ना, चबा के मुँह से फेंकना पड़ता है। ये सारा झंझट की वजह से बहुत सारे लोग इसे खाना पसंद नहीं करते, लेकिन ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए sahjan ki sabji बनाना शुरू करते हैं। sahjan ki sabji में मैं क्या-क्या डालने वाली हूँ वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले ये देखिए, सहजन को अच्छे से छीलकर मैं इसे काट ली हूँ और सारी सब्जी जो हमने ली है ना सबको अच्छे से काट कर मैं धो ली हूँ। तो इस तरीके से हमें पहले सहजन को कट करना है और इसमें हम डालेंगे एक प्याज, दो हरी मिर्च और बॉयल किया हुआ आलू है। अगर आपके पास बॉयल किया हुआ नहीं है तो आप कच्चा आलू भी ले सकते हैं। और टमाटर और धनिया पत्ता, इन सबको मैं अच्छे से कट कर ली हूँ। और सबसे पहले हम सहजन को थोड़ा सा भूनेंगे, थोड़ा सा तेल में, ताकि इसका जो हरापन है ना वो ख़त्म हो जाए। इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस थोड़ा सा भूनना है। जब ये हरा से थोड़ा सा ब्राउन दिखने लगे ना तो हम इसे निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हैं ये हल्का हल्का ना ब्राउन हो गया है, ये देखिए। तो एक बार इसे हर तरफ से मिला लेंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए, इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इतना ही भूनना है। और अब हम इसे साइड करके निकाल लेंगे। और उसके बाद हम कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा और तेल और जीरा का फोड़न और हरी मिर्च, और उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज और इसे एक बार मिला लेंगे इस तरीके से। इसे बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन ये बहुत ही हेल्दी होता है। और जब ये प्याज हल्का ब्राउन हो जाए ना तो हम इसमें डालेंगे मसाला। तो मसाले में मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, और इन सबको मिला लेंगे एक बार। और जब ये हल्का भुना जाएगा ना तो हम इसमें ऐड करेंगे एक टमाटर जो हमने कट करके रखे थे, और इसे वापस से एक बार मिला लेंगे। और जब ये थोड़ा सा मसाले के साथ भुना जाएगा तो हम इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अनुसार, और वापस से एक बार इसे मिला लेंगे। और फिर हम इसे ढक देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट ढकने के बाद आप देख सकते हो ये हल्का हल्का सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू जो हमने बॉयल करके रखे थे, तो उसे मैं ना इस तरीके से कट कर ली थी और इसे हमें काट कर इसमें डालना है आलू को। और फिर इसे एक बार हम अच्छे से मिला लेंगे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन, लहसुन की कलियाँ। इसे मैं काटी नहीं हूँ, आप चाहो तो इसे काट भी सकते हो। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ता, फ्रेश धनिया पत्ता, और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। और फिर हम इसे दो मिनट के लिए वापस ढक देंगे। और दो मिनट के बाद फिर एक बार इसे हम मिलाएंगे इस तरीके से। और अब हम इसमें डालेंगे हमने जो सहजन को भून कर रखा है ना वो।
और इसे भी हम एक बार मिला लेंगे अच्छे से और इसे एक से दो मिनट तक भूनेंगे। ये देखिए अब ये भुना चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो एक ग्लास पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालिए। पानी डालने के बाद एक बार इसे मिला लेंगे और इसके ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला और डालेंगे और फिर इसे हम एक बार मिला लेंगे और फिर हम इसे ढक कर पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे। और पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो, ये देखिए सहजन का सब्जी बनकर रेडी है। जैसा कि आप सब देख रहे हैं, इसका ग्रेवी भी बहुत ही अच्छा बना है। तो एक बार इसे मिला लेंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर से डालेंगे फ्रेश धनिया थोड़ा सा। और अब हमें गैस को कर देना है ऑफ। और अब आप इसे सर्व कर सकते हो पूड़ी, पराठा, रोटी, चावल, जिसके साथ भी आपको खाने का मन हो ना आप खा सकते हो। ये बहुत ही हेल्दी होता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो देखा आप सबने कितना आसान है sahjan ki sabji बनाना। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको sahjan ki sabji की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको sahjan ki sabji की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और जो भी मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि जो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलती हूं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.